नमस्कार दोस्तों एक तर रेसिपी में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जारी हूँ एकदम बज्जार जैसी मुर्मुरा नमकीन हाँ फ्रेंड मूरमरा नमकीन जो है खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है एकदम बजार जैसी मूरमरा नमकीन आप घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं वो भी घर में मौजूद कुछ ही सामान से चलिए तो फिर हम बनाना स्टार्ट करते हैं एकदम बज़ार जैसी मुर्मुरा नंकीन सबसे पहले हम गैस ओन करेंगे कड़ाई रखेंगे और कड़ाई के अंदर हम तेल डाल देंगे मैं रिफाइन डॉयल ले रही हूँ आप सर्सों का तेल भी ले सकते हैं और तेल को हमें अच्छे से गरम कर लेना है क्योंकि हम इसके अंदर मुफली फ्राय करेंगे तेल जो है गरम हो गया है और अब हम इसके अंदर डेड़ कप मुफली डाल देंगे और मुफली को हम चलाते हुए भून लेंगे, हमें गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम पे ही हमें चलाते हुए मुफली को फ्राइ करना है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एकदम बजार जैसी मुर्मरम नमकीन आपकी बनकर त्यार होगी, तो मुफ मुफली जो है कच्छी नहीं रहनी चाहिए, अगर कच्छी रहेगी तो नमकीन का टेस्ट जो है वो खराब आएगा, तो बस इसी तरह कंटीनू चलाते रहेंगे और धीमी आज पर हम इसे फ्राइ कर लेंगे, मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है, आप देखेंगे कि थो हो गई है, अब हम इसे निकाल लेंगे, मुर्मना नमकीन घर में आप बहुत ही आसानी से बना सकते, अब इसके अंदर जो तेल है, उसके अंदर से हम दो चम्मच तेल जो है, वो निकाल देंगे, देखी जो बचा हुआ तेल है, मुफली तो हमारी प्राइब होई गई है, और यह तेल जो है, काफी जादा है, नमकीन बनाने के लिए, तो इस में से मैं थोड़ा सा ओयल जो है, वो निकाल दूँगे, तो देखे, तेल मैंने निकाल दिया है, और अब हम इसके अंदर डालेंगे, एक चम्मच राई, हिंग डाल देंगे, एक चथाई चम्मच, हिंग का फ्लेवर आप अपने हिसाब से कम जादा रख सकते हैं, साथी हम डाल देंगे, इसके अंदर हम खूब सारा करी पत्ता, तो करी पत्ता जो है, आपको बहुत सारा डालना है, इससे के फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, औ हम इसके अंदर डाल देंगे, लाल मिच्ची का पाउडर, एक चम्मच, तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, नमक डाल देंगे, स्वात के नुसार, गैस का फ्लेम एक दम लो कर देना है, या फिर आप गैस का फ्लेम बंद कर दे, काला नमक आधी चम्मच, जीरा पा मसालों से ही फ्रेंड ये नमकीन जो है बनकर त्यार हो जाती है, अब हम इसके अंदर 500 ग्राम मुर्मुरा डाल देंगे, तो फ्रेंड आप एक बार इस नमकीन को बनाए और महीना भर तक खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है, आप जब जी चाहे इसे बना सकते हैं, गर में मजूद मसालों से ये नमकीन बनकर त्यार हो जाती है, बहुत ही जदा स्वाधिष लगती है, और इसे एक दम बजार जैसी आप घर में बना कर त्यार कर सकते हैं, और सभी को हम अच्छे से mix करेंगे, छलनी भी ले ले लेंगे, एक चम्मच ले लेंगे, उसकी सहायता से, मुर्मिरा के अंदर हमें अच्छे से mix करने ताकि सभी नम्कीन के अंदर मसाले लग जाए और यह पूरी वाइट वाइट नी एकडम येल्लो येलो दिखिए, एकडम मुफली भी ँदर सूखा नारियल अरOOO गाल सकते लिखाजू बदाम सकते तो यहां सकते और मैंने भाहरे इसमपल को मैंने बंद कर दिया है देखे बहुत ही अच्छी सी कुरकुरा पन इनके अंदर आ गया है बहुत ही सुन्दर दिख रही है और खाने में तो यह टेस्टी बनी ही है आप एक बार जरूर बनाईएगा खाईएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि आपकी अहम म सर्फ कर लेंगे तो देखिए हमाई नमकीन जो है बनकर बिल्कुल त्यार हो गई है करी पत्ते समयने से डेकोरेट करा है दिखने में यह बहुत ही सुन्दर लग रही है खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी है आप बनाईए खाईए तभी आपको पता चलेगा कि यह न नहीं और आसान रेसिपी के साथ वीडियो को अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत है दिल से धन्यावाद